Hello friends, so friends आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Flipkart me mobile recharge का ऑप्शन कहां पर रहता है और Flipkart से Mobile Recharge कैसे किया जाता है। और साथ ही काफी सारे ऐसे लोग हैं जो ये कमेंट करते हैं, क्वेश्चन करते हैं कि भाई जब भी हम लोग Flipkart से Mobile Recharge करते हैं, चाहे कोई भी नंबर रिचार्ज करते हैं, तो उस कंडीशन में mobikwik का ऑप्शन आ जाता है, ऐसा क्यों होता है। वहीं पर काफी सारे लोग ये भी कमेंट करते हैं कि भाई जब भी हम लोग Flipkart के जरिए रिचार्ज करते हैं तो पेमेंट मेरा डिडक्ट हो जाता है मेरे बैंक अकाउंट से, लेकिन ट्रांजैक्शन भी सक्सेसफुल हो जाता है लेकिन रिचार्ज नहीं हो पाता। आखिर में ये क्या झमेला है, क्या करे क्या नहीं करे, पैसा रिटर्न आएगा या फिर नहीं आएगा। तो दोस्त सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक देखते रहना। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग Amazon pay later की रिगार्डिंग जानकारी लेना चाहते हैं या फिर अगर आप लोग अपने आधार कार्ड में ऑनलाइन mobile number link कराना चाहते हैं तो दोनों ही वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग चेकआउट जरूर कर लेना। अब बात करते हैं मेन मुद्दे की। दोस्त, अगर आप लोग Flipkart से Mobile Recharge करना चाहते हैं लेकिन आपको Mobile Recharge का ऑप्शन नहीं मिल रहा, या फिर आपने Flipkart से Mobile Recharge किया है लेकिन अभी तक आपका रिचार्ज नहीं हुआ और आपके बैंक अकाउंट से पैसे काट लिए गए, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको सब कुछ प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले क्या कीजिए, आप अपने मोबाइल में Flipkart एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इस तरह का यूजर इंटरफेस दिख जाएगा। उसके बाद सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Flipkart अकाउंट में Mobile Recharge का ऑप्शन कहां पर मिलेगा। वीडियो को केयरफुली देखिएगा यार, तभी समझ में आएगा। तो देखिए, यहां पर आपको लेफ्ट हैंड साइड में सबसे ऊपर आपको थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री लाइन पर थ्री लाइन पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने मेन्यू बार ओपन हो जाएगा। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे, आपको मोर ऑन Flipkart पर क्लिक कर देना है, यानी कि थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, आपको सिंपली स्मार्ट स्टोर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहीं पर आपको Mobile Recharge करने का ऑप्शन दिख जाएगा। ठीक है, जैसा कि देखिए ऊपर में लिखा हुआ है स्मार्ट स्टोर, और जस्ट नीचे देखिए मोबाइल का ऑप्शन है, डीटीएच का ऑप्शन है और इलेक्ट्रिसिटी का ऑप्शन है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ से अपना mobile number भी रिचार्ज कर सकते हैं या फिर कोई भी mobile number recharge कर सकते हैं, डीटीएच भी रिचार्ज कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी पेड कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको Mobile Recharge करना है ना, तो ये तो पॉइंट क्लियर हो गई कि आखिर में Flipkart अकाउंट में Mobile Recharge का ऑप्शन कहां पर मिलेगा। अब बात करते हैं कि जब भी हम लोग Mobile Recharge करते हैं Flipkart से तो mobikwik का इंटरफेस आ जाता है, mobikwik का ऑप्शन आ जाता है, ऐसा क्यों? ठीक है, तो दोस्त यहाँ पर आप क्या कीजिए, सबसे पहले मोबाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। चूंकि आपको Mobile Recharge करना है तो देखिए यहाँ पर mobikwik का ऑप्शन आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको mobile number दिख जाएगा, आप चाहे तो इसे एडिट भी कर सकते हैं, दूसरा mobile number भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जो भी आप रिचार्ज करना चाहते हैं जिस भी नंबर को।
उसके बाद देखिए अगर आपके पास जियो का सिम है, एयरटेल का है या फिर बीएसएनएल का है, जो भी ऑपरेटर का सिम है आप वो नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद ऑपरेटर पर क्लिक कीजिए तो यहाँ से आप ऑपरेटर चूज कर लीजिए। जैसे कि पहले यहाँ पर नंबर डालने को बोला जा रहा है तो मैं नंबर डाल देता हूँ। Mobile number डालने के बाद आपको यहाँ पर ऑपरेटर चूज कर लेना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर ऑपरेटर का नाम आ जाएगा Airtel, BSNL, MTNL, Vodafone Idea VI, ठीक है, टाटा डोकोमो। तो आपका जो भी ऑपरेटर का सिम है आप सिंपली चूज कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर सर्कल आप चूज कर लीजिए। वैसे ये सारी चीज़ ऑटोमेटिक सेलेक्ट हुए रहेंगे, ठीक है, आपको चूज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको चेक प्लान्स पर क्लिक कर देना है, या फिर आपको प्लान के बारे में मालूम है कि मुझे इस प्लान वाला रिचार्ज कराना है तो आप सिंपली यहाँ पर डाल दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वन फोर नाइन, या फिर आप चेक प्लान्स पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर सारे के सारे प्लान दिख जाएंगे, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ठीक है। आप यहाँ से चेक कर लीजिए कि आपको कौन सा प्लान रिचार्ज करवाना है। यहाँ पर देख लीजिए स्मार्टफोन का ये रहा, तो आप यहाँ से one forty nine, one ninety nine, ठीक है, two forty nine, three forty eight, जो भी प्लान का आप रिचार्ज कराना चाहते हैं सिंपली आप उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने कंफर्म रिचार्ज का इंटरफेस आ जाएगा, यानी कि आप इसे रिव्यू कह सकते हैं। एक रिव्यू आ जाएगा। आप पहले चेक कर लीजिए कि आपने जो भी यहाँ पर इनपुट किया है वो सारा कुछ सही है या फिर नहीं है, ठीक है। अगर सही है तो आप मेक पेमेंट पर क्लिक कर दीजिए। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद Mobikwik का प्रोसेस आ जाएगा कुछ इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर बात आती है कि Mobikwik का ऑप्शन क्यों आता है, तो यहाँ पर आप नीचे में देख लीजिए एक ऑप्शन सबसे नीचे powered by one MobiKwik system PVT LTD India, यानी कि Mobikwik जो है वो एक सिस्टम है और ये एक प्राइवेट कंपनी है इंडिया में जो कि Flipkart से पार्टनरशिप की हुई है। तो यहाँ पर Flipkart पर जब भी आप रिचार्ज करोगे तो इस कंडीशन में आपको ये दिखाया ही जाएगा, लेकिन इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, ये आप Flipkart के जरिए ही रिचार्ज कर रहे हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप, आप क्या कीजिए, जिस भी माध्यम से आप रिचार्ज करना चाहते हैं, यूपीआई के माध्यम से, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से, तीनों के तीनों ऑप्शन दिख जाएंगे। आपको सिंपली कंटिन्यू टू पे पर क्लिक कर देना है, या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर अपना डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड का number, expiry date, expiry year, CVV number और प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो मैं फिलहाल यहाँ पर इसको छोड़ देता हूँ, नो करता हूँ इसको। यहाँ से मुझे करना है यूपीआई के माध्यम से, तो मैं यूपीआई पर ही क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू टू पे पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद फिर ये Mobikwik ही लोडिंग लेगा। उसके बाद अब आपको Amazon pay यूपीआई चूज कर लेना है, जो भी आप यूपीआई यूज करते हैं सिंपली चूज कर लेना है। तो जैसे मैं यहाँ पर फ़ोन पे चूज कर लेता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा ये प्रोसेस लेगा, उसके बाद आपको फ़ोन पे में लेकर के चला जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर मैंने लॉक लगा रखा है, इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको सेंड पर क्लिक कर देना है Mobikwik में। Mobikwik में आपको सेंड करना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है MobiKwik K P two M at the rate H D F C bank, ठीक है। H D F C bank इसे मैनेज करती है, इसलिए आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, घबराने की बात नहीं है। आप सेंड पर क्लिक कीजिए।
सेंड पर क्लिक करने के बाद फिर से थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। आपको शायद ये पेज नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर पिन मांगा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पेज ब्लैंक दिख रहा होगा। यूपीआई पिन डालने के बाद आपको राइट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा प्रोसेस लेगा और देखिए पेड 148 सक्सेसफुली कुछ इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर जो है your mobile recharge recharge under process आ गया है फॉर जियो प्रीपेड। तो अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। आपका रिचार्ज तो हो चुका है, ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा सा वेट करना होगा जब तक कि आपको कंफर्मेशन मैसेज नहीं आ जाता है कि आपका Mobile Recharge हुआ है या फिर नहीं हुआ है। वैसे टोटल अमाउंट पेड हो चुका है 149, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रेफरल आईडी ये, ये है, मतलब कि transaction ID, mobile number, circle वगैरह यहाँ पर ये है। तो इस तरीके से आप Mobile Recharge कर सकते हैं। और मैंने ये भी क्लियर कर दिया कि Mobikwik का ऑप्शन क्यों आता है, ठीक है। अब आपको सिर्फ कंफर्मेशन मैसेज आने में देरी है, जब आ जाएगा तो आप समझ लेना कि आपका Mobile Recharge हो चुका है। और किसी किसी कंडीशन में होता क्या है कि Mobile Recharge नहीं हो पाता या फिर पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हो पाता, इस वजह से भी आपका Mobile Recharge नहीं हो पाता है। तो आप इसका हिस्ट्री भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आप हिस्ट्री कैसे चेक कीजिएगा, तो देखिए यहीं पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, यहीं से आप अपना हिस्ट्री भी चेक कर सकते हैं और यहाँ से ऑफर भी चेक कर सकते हैं ऑफर जोन पर क्लिक करके। और अगर आपका पेमेंट डिडक्ट हो जाता है आपके बैंक अकाउंट से लेकिन आपका Mobile Recharge नहीं होता, तो आप 2-3 दिन यानी कि 3 बिजनेस डेज का इंतजार कीजिए, वेट कीजिए। 3 दिनों के अंदर अंदर आपका जो पेमेंट है, आपका जो पैसा है जो आपके बैंक अकाउंट से कटा था, वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा ऑनलाइन के माध्यम से। जिस भी माध्यम से आपने पेमेंट किया होगा उसी के माध्यम से आपका पैसा रिटर्न भी हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है तो आप Flipkart के टीम मेंबर से कॉन्टैक्ट कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्त मुझे उम्मीद है आज के इस वीडियो में आपके Flipkart Mobile Recharge के रिगार्डिंग सारे कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे। तो आज बस इतना ही।
सो आई होप फ्रेंड्स आज की यह वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी और साथ ही आपको नॉलेज भी पूरी बारीकी से मिल गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे जरूर दबा देना, और अगर आप लोग मेरे को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना ताकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और हाँ, इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके प्लीज शेयर जरूर कर देना। तो फिर मिलता हूं आपसे फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।